दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम electrician से पूछे जाने वाले एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे कि आखिरकार electrician और wireman इन दोनों के बीच में क्या अंतर होता है। दोस्तों, यह सवाल सुनने में तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल लगता है और इसका जवाब भी सिंपल लगता है, लेकिन कई सारे लोग इसका जवाब देते समय काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो आखिरकार इस सवाल का सही जवाब क्या है और हमें कैसे इसका इंटरव्यू में जवाब देना है, वही आज के छोटे से वीडियो में हम जान लेंगे। तो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको सबसे पहली चीज़ तो ये क्लियर करना चाहता हूँ, जो electrician होते हैं और जो wireman होते हैं, ये दोनों ही प्रैक्टिकल तौर पे इलेक्ट्रिकल का ही Work कर रहे होते हैं। तो इस वजह से जो wireman होता है उसे भी कुछ केसेस में electrician का Work आता है और जो electrician होता है वो भी wireman का काम कर लेता है। लेकिन दोस्तों, अगर हम इन दोनों के डिफरेंस की बात करें तो इन दोनों में बहुत ही मेजर डिफरेंस होता है। सबसे पहला डिफरेंस आप इसका ITI कोर्स के समय देख सकते हो। कोई भी लोग जब ITI में जाते हैं तो उनके सामने एक electrician की अलग ट्रेड आती है और wireman की भी एक अलग ट्रेड आती है। दोस्तों, यहाँ पर एक पॉइंट आप ध्यान रखिए, जब भी मैं यहाँ पे wireman का नाम ले रहा हूँ, इसका यह मतलब नहीं है कि आप इसे लाइनमैन समझो। हमारा जो wireman होता है और जो लाइनमैन होता है, ये दोनों अलग अलग चीज होती है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना रखा है, वह वीडियो आपको इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, वहां से वो वीडियो देख लीजिए कि आखिर लाइनमैन और wireman में क्या अंतर होता है। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं electrician और wireman में। तो दोस्तों, जो भी पर्सन electrician का कोर्स ITI में करना चाहता है तो उसे टेंथ पास होना मिनिमम जरूरी है, लेकिन wireman के केस में हमें सिर्फ एट्थ पास ही होना जरूरी है। यह दोस्तों कुछ स्टेट में अलग अलग हो सकता है, लेकिन मोस्टली केस में जो wireman होता है उसे एट्थ पास होना जरूरी है, जबकि electrician को टेंथ पास होना जरूरी है। अगर दोस्तों मैं आपको सिंपल सी भाषा में आपको wireman के काम के बारे में बताऊं तो wireman के नाम से ही आपको समझ में आ रहा है wireman क्या है। wireman का मतलब हमारे वायर से रिलेटेड ही काम करेगा, मतलब कि कहीं पे भी दोस्तों वायरिंग करनी होगी। अब यह वायरिंग किसी भी जगह हो सकती है, हो सकता है कि हमारे हाउस के अंदर हो, हो सकता है कि हमारा कॉमर्शियल एरिया जैसे कि ऑफिस के अंदर हो, हो सकता है कि हमारी इंडस्ट्री के अंदर हो। तो कहीं पे भी दोस्तों अगर आपसे wireman के बारे में पूछा जा रहा है तो wireman का जो मुख्य काम होता है वो होता है हमारा वायरिंग से रिलेटेड। अब दोस्तों यहाँ पर एक बात और ध्यान रखिए, वायरिंग सिर्फ हमारे ऐसे नहीं है सिर्फ इलेक्ट्रिकल के रिलेटेड ही हो रही है, वायरिंग हमारे कई तरीके से हो सकती है, जैसे कि हमारी टेलीफोन वायरिंग भी हो सकती है, हमारे सीसीटीवी कैमरे की भी वायरिंग हो सकती है, मतलब कि वायरिंग के भी अलग अलग पार्ट हो जाते हैं। लेकिन वायरिंग करने का जो मुख्य काम होता है वो हमारा wireman का रहता है। और दोस्तों यहाँ पे सिर्फ न्यू वायरिंग करना ही wireman का काम नहीं है। किसी वायरिंग के अंदर अगर कोई फॉल्ट आ जाता है, जैसे कि मान लीजिए कोई शॉर्ट सर्किट हो गया जिसकी वजह से हमारा कोई वायर डैमेज हो गया अंदर से, तो उसको रिप्लेस करने का काम, उस फॉल्ट को सही करने का काम हमारा wireman ही करता है। और दोस्तों अगर हम इसके बाद में electrician के Work की बात करें तो electrician का काम हमारे wireman के Work से थोड़ा सा अलग हो जाता है। Electrician भी हमारे सभी जगह होते हैं जिनका सबका अलग अलग Work रहता है। जैसे हाउस के रिलेटेड अलग electrician रहेंगे, हमारे कॉमर्शियल में अलग रह जाते हैं, हमारे इंडस्ट्री के अंदर अलग रह जाते हैं। जैसे कि अगर हम हाउस के electrician की बात करें, जैसे कि हमारा फ़ैन इंस्टॉल करने का काम electrician का हो जाता है, हमारा फ़ैन को रिपेयर करने का काम, उसमें बेरिंग वगैरह चेंज करने का, इसके अलावा अगर हम कॉमर्शियल की बात करें तो हो सकता है हमारा एसी रिपेयरिंग का Work. अगर हम इंडस्ट्री के रिलेटेड Work करें तो हमारी जो मोटर हो गई उस मोटर को इंस्टॉल करने का काम, मोटर में कोई प्रॉब्लम आ गई तो मोटर को सही करने का काम, मोटर में ड्राइव जोड़ने का काम। इसके अलावा कुछ इंडस्ट्री में कुछ मैन्युफैक्चर हो रहा है, जैसे कि कोई टेक्सटाइल इंडस्ट्री है तो वहाँ पे कपड़ा बन रहा है, तो सब इंडस्ट्री के अंदर अलग अलग टाइप की मशीनें लगी रहती है, तो उस मशीन को ऑपरेट करने का काम। अगर हम कॉमर्शियल में बात करें तो हमारी डीजी को ऑपरेट करने का काम, ये डीजी हमारा इंडस्ट्री में भी हो जाता है। तो दोस्तों अभी तक मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल की मदद से electrician और wireman में मुख्य डिफरेंस के बारे में बताया। लेकिन दोस्तों अगर आप अभी भी कंफ्यूज हो रहे हो तो मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। जैसे कि उदाहरण के तौर पे मान लीजिए दोस्तों ये आपके पास में एक मोटर है, अब हम इस मोटर को चलाना चाहते हैं, तो अगर हम wireman की बात करें कि wireman का क्या काम है, तो wireman क्या करेगा, हमारे इस मोटर को supply, हमारी वायर ला के देने का काम करेगा। मतलब कि ये हमारी power supply है, ये power supply से मोटर तक वायर लाने का काम हमारा wireman का रहता है। लेकिन दोस्तों अब हमारी मोटर तो चल गई, लेकिन अब हमारी मोटर चलने के बाद में इस मोटर में कोई फॉल्ट आ जाता है, ये मोटर किसी कारण से खराब हो जाती है, तो उस केस में क्या होगा, हमारा electrician आके इसको रिपेयर करेगा। इसके अलावा हम सभी को पता है मोटर चलाते समय हम स्टार्टर के उपयोग करते हैं, चाहे वो हमारा डीओएल स्टार्टर हो सकता है, हमारा स्टार डेल्टा। अगर हम मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर रहे हो तो हम वहाँ पे वीएफडी को लगाते हैं, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव। तो अगर हमारे किसी स्टार्टर के अंदर DOL starter, star delta, VFD pen, ये स्टार्टर में कुछ चीज़ की प्रॉब्लम आ गई, जैसे कोई कॉन्टेक्टर खराब हो गया या फिर हमारी कोई रिले प्रॉब्लम कर रही है, तो वह सभी काम हमारा electrician देखेगा। लेकिन अगर हमारे यहाँ पे supply बराबर नहीं आ रही, हमारी कोई वायरिंग में कोई प्रॉब्लम है, तो वो काम हमारा wireman करेगा। तो आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गया कि electrician और wireman में क्या डिफरेंस होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बार वापस से बता दूं कि electrician और wireman में डिफरेंस तो होता है, लेकिन ये दोनों ही कुछ सिमिलर ही Work कर रहे होते हैं। इसी वजह से electrician के कुछ काम wireman भी कर लेता है और जो wireman का काम होता है वो electrician को भी क्लियर होता है। और जबकि अगर हम हमारी प्रैक्टिकल इंडस्ट्री के अंदर देखें तो बहुत ही कम ऐसी इंडस्ट्री होती है जो electrician की अलग पोस्ट निकालती है और wireman की अलग पोस्ट निकालती है। अधिकतर इंडस्ट्री में क्या होता है, electrician नाम की ही एक पोस्ट रहती है और जो वायरिंग से रिलेटेड Work रहता है वो यही electrician कर रहा होता है। लेकिन दोस्तों अगर फिर भी आपसे कभी इससे रिलेटेड इंटरव्यू में सवाल कर दिया जाता है तो आप उस समय क्या जवाब देंगे, उम्मीद करता हूँ वो मैं आपको क्लियर कर पाया हूँ। दोस्तों आपको यह छोटा सा वीडियो कैसा लगा प्लीज इस वीडियो को लाइक करके जो बताएं। अगर आपके मन में भी Electrical से जुड़े हुए कुछ प्रश्न है, क्वेश्चन है, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।